इस वीडियो में हम सीखने वाले है क्लास 12 सब्जेट केमस्ट्री यूनिट नमबर 12 अलकोहल फिनोल एधर के बारे में यहां पर हम डिसकस करेंगे कुछ प्रोपईन वन औल का ऑक्सट्री यानि तो इसके लिए हम सबसे पहले प्रोपें वन औल का यहां पर ências और यहां पर ऑक्सिजिन से हमने इसकी रिक्शन करवाई है तो ऎलकेलान प्रेट्ट पिसके यहां पर हो रहे चिंड्यों यहांद現在 channels करें roughly kms यहां पर CS3, CS2, COOH क्या है यह propanoic acid है अब next देखते हैं हम यहाँ पर phenol की हमें reaction करवानी है bromine के साथ में in presence of CS2 question क्या है इसका second number का जो question है उसमें क्या पूछा है यहाँ पर हमसे क्या कहा है कि bromine in presence of CS2 with phenol bromine की जब आफ phenol के साथ में reaction करवाते है in presence of CS2 तो क्या बनता है तो यह हमारा phenol है यहाँ पर और यह है यहाँ पर हमारा bromine यह दोनों जब CS2 की presence में reaction करते है तो यहाँ पर यह जो ortho position है इस पर एक bromine आके attach हो जाता है और दूसरे structure पर यहाँ पर यह जो पेरा position है उस पर एक bromine आकर यहाँ पर attach हो जाता है तो इस type से हमारे पास यहाँ पर two type के products बनते हैं कुन-कुन से first रहेगा ortho bromophenol जो की minor यानि की कम amount में बनता है और दूसरा रहता है पेरा-bromophenol क्या होता है दूसरा यहाँ पर है पेरा-bromophenol जो की major amount में यानि अधिक amount में रहता है ऐसे next reaction हम देखते है question देखते है पहले third वाले question में क्या कहा है dilute HNO3 with phenol यानि की dilute HNO3 की reaction देखनी है अब हमें किस के साथ में phenol के साथ में तो जब dilute HNO3 phenol के साथ में यहाँ पर reaction करेगा तो क्या बनाता है यहाँ पर और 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 पर पोजिशन पर नो टू ग्रूप जुड़ जाता है और एक बार यहाँ पर पेरा-पोजिशन पर यह और को से इनेमोए सलीशन यानि के o फिने रियक्शन करके रहुआनी है किस की प्रिजिंस में रियक्शन होगी तो नो यह पर क्लोप फॉर्म के साथ में रियक्शन होती है तो यहाँ पर देखें किस टाइप से 그럴 ही है यहाँ पर देखें यह है हमारे पास फिनोल यह reaction कर रहा है chloroform से in presence of NaOH यह तीनों जब आपस में reaction करते है at 343 Kelvin temperature पर तो यहाँ पर बनता है salisaldehyde क्या बनता है यहाँ पर? salisaldehyde बनता है और साथ में इसमें बनता है NaCl and S2O salisaldehyde के अगर यहाँ पर हम structure देखें तो इतनी जो structure है वो तो फिनोल की ही है फिनोल के साथ जब यहाँ पर orthoposition पर CHO याने aldehyde group जुडता है तो इसे ही कहा जाता है salisaldehyde क्या कहा जाता है इसे? salisaldehyde कहा जाता है और यह जो reaction हो रही है पूरी इस reaction का नाम है रीमन-टीमन reaction क्या नाम है इसका? रीमन-टीमन reaction और इस टाइप से naming reactions काफी exam में पूछी जाती है तो यह हमें आनी चाहिए अच्छे से अब next reaction है यहाँ पर Friddle Craft reaction और Friddle Craft जो reaction है वो भी two type की होती है यहाँ पर हम first type की अभी देख रहे है अलकाइलेशन reaction उसके बाद next देखेंगा हम acetylation of anisole का acetylation जो reaction है वो देखेंगे और यह भी कौन सी Friddle Craft है तो यहाँ पर दो type की Friddle Craft reactions पूछी है दोनों को discuss करते हैं पहले हम देखते हैं हाँ पर alkylation of anisole alkylation of anisole जब होगा तो anisole क्या है यहाँ पर यह जो structure दे रखी है वो किसकी structure है यहाँ पर anisole की structure दे रखी है anisole है यह यहाँ पर और यह methyl chloride है यहाँ पर यह दोनों जब आपस में reaction करेंगे किसकी presence में aluminum trichloride की presence में तो यहाँ पर बनता है two methyl anisole क्या बनता है two methyl anisole यह हमारी यहाँ पर second position है और यह first position है यह यह one और यह two position पर हम पर methyl जुड़ा है इसलिए क्या नाम है इसका two methyl और anisole इतनी जो structure है यह anisole की है और इसमें fourth position पर यहाँ पर CH3 group जुड़ा है यह नहीं methyl group जुड़ा हुआ है इसलिए इसका नाम क्या हो जाएगा four methyl anisole ठीक है अब next है यहाँ पर nitrogen जब भी हम nitrogen की बात करते हैं तो nitrogen में क्या होता है हमेशा HNO3 के साथ में reaction होती है और इस HNO3 group से क्यों जो NO2 group है वो निकल कर यहाँ पर add हो जाता है यह है हमारे पास anisole और anisole का हमें nitrogen करवाना है यानि कि इसमें NO2 जो group है उसको add करवाना है तो one time में यानि first time में यहाँ पर ortho position पर NO2 group जुड़ता है और second time में यहाँ पर पेरा position पर NO2 group जुड़ता है यानि कि हमें ortho और meta नाइट्रो एनिजोल का mixture मिलता है product के form में हमें क्या मिलेगा यहाँ पर ortho और पेरा नाइट्रो एनिजोल का mission मिलता है यानि कि mixture मिलता है हमें तो यह हो गया हमारा यहाँ पर एनिजोल का nitrogen आप next reaction देखते हैं यहाँ पर एनिजोल का जब एनिजोल ब्रॉमिन से reaction करता है तो यहाँ पर बनता है ortho bromo fenitol क्या बनता है और साथ में आपर बनता है पेरा ब्रोमो fenitol ठीक है अब ओर्थो में क्या होगा यहाँ पर ओर्थो पोजिशन पर जूड़ जाएगा bromin और पेरा में आपर पेरा पोजिशन पर ब्रोमिन ग्रूप एड हो जाएगा ठीक है इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं फीडल क्राफ्ट ऐसेटाइलेशन ऑफ एनिजोल यह भी यहाँ पर भी फीडल क्राफ्ट रेएक्षन ही है बड़ इसमें क्या हो रहा है? Acetylation हो रहा है उपर क्या देखा था? हमने Alkylation हो रहा था अब Acetylation में क्या होता है? यहाँ पर COCH3 ग्रूप एड़ हो जाता है COCH3 जो ग्रूप है इसी को हम बोलते हैं यहाँ पर Acetyl Group जब Acetyl Group Anisole के साथ में यहाँ पर add हो जाएगा तो उसे कहेंगे हम anisole का acetylation acetylation करवाने के लिए हमें क्या चाहिए है यहाँ पर anisole चाहिए इसी का acetylation करवाना है और साथ में यहाँ पर चाहिए हमें CH3-COCL group क्या चाहिए CH3-COCL group किसकी presence में reaction होती है और यहाँ पर CO-CH3 group add हो जाएगा फर्स्टाइम में यहाँ पर और्थो पोजिशन पर add होता है और सेकेंड जो compound यहाँ पर बन रहा है उसमें पेरा position पर यहाँ पर यह CO-CH3 group यहाँ पर add हो रहा है ठीक है तो इस टाइप से हमें और्थो और पेरा टाइप के यहाँ पर ठीक है यहां पर नाम नहीं दी है तो नेम हमें राइट करने की यहां पर अर्शिक्ता नहीं है तो इस टाइप से हमने देखी important directions इनको आपको 2-3 टाइम राइट करके देखना है कॉपी में ताकि यह आपको अच्छे से लर्न हो जाए और आपका आज का homework भी यही है और थेंक यू सो मच फूर वाचिंग इस वीडियो थेंक यू